हाई आप लोग यहां पर आप लोको ने देखा मम्मी बहुत ज़्यादा रो रही थी जब हम निकले थे तो उसके बाद मैंने थोड़ा देर शूट नहीं किया उसके बाद अभी यहां पर यह देवरिया का ही मार्केट है जो अभी हम लोग जा निकल रहे हैं यहां से के पास देवरिया से मैसेज कर रहे हैं दी हम भी देवरिया के हैं आप कहां रहते हो तो देखो मैं कोई भी अपना लोकेशन नहीं बनता सकती हूं सिर्फ इतना बता सकती हूं कि देवरिया सिटी में ही मेरा घर है और यहां पर सोशल मीडिया पर हमें रिस्क होता है विकॉ तो यहां पर हम बीच चो बीच आ गये हैं दिवरिया के और बस अभी हम क्रॉस भी करने वाला है यह आउटर एरिया है तो अभी हम थोड़े दिल में गुरगपूर पहुंच जाएंगे इसके बाद मैंने कुछ शूट नहीं गया था डारेक्ट गुरगपूर पहुंचे और ह हम काफी जादा परेशान हुए थे क्योंकि बस भी सारी कैंसिल हो गई ट्रेन तो कैंसिल है हमें होप था कि चलो बस तो मिल जाएगा बस से हम चले जाएंगे लेकिन उसकी लिए भी हमें काफी इधर उदर इधर उदर करना बड़ा है सो अभी मैं पहुंच के फिर मैं आप पर बस नहीं जाएं लेकिन बस नहीं मिली उसके बाद हम फिर दूसरी जगह स्टैंड पर आएं फिर दूसरे भाल प्रेट्रोनियम शाइद ही यहां पर यहां आएं गोरगपूर में लेकिन बस हमारी है नहीं मैंनी भी गॉल किया तो बोलते कि रात के आट बज़ जाएग लोग निकल जाएं पता नहीं क्या होगा और मेरी देवर को यहां पर शादी अटेंड करनी थी तो वह आए वे थे तो रस्ते से हम के साथ चले आएं अब तो अंदेरा भी होनी लगा है और सारी लोग यहां पर पता नहीं क्या से पहुंचेंगे जमारा तो मतलब मुसीबत जब आ रहे हैं तब कुछ न कुछ न कुछ होते ही रहा है एक दिर घंटे वेट करने के बाद फिर हम सोचे की चलो हम शादी पहले अटेंड कर लेते हैं क्योंकि रात के 10 बजे दिखा रहा था बस वो लोग बोल रहे थे 10 बजे आएगा तो हम लोग भी जा रहे हैं उनके शादी में वैसे इंविडेशन तो हमारा भी था क्योंकि और फैमली थी तो हम चले की चलो चलते हैं और जिनके गशादी में जा रही हूं वो भाईया हमारे पास चंडीगडवी आए हुए थे दो डाई जाल पहले आये थे वो जब उनकी मीटिंग थी तो मेरे देवर के सा है कि हम वहां पहुंच जाएं और यहां से ज्यादा दूर भी नहीं था हमें बस 15 मिनिट वहां से स्टैंड से लगाता जाने में तो यहां पे सौंग्स बज़ रहा था मैंने म्यूट कर दिया और सबको काफी अच्छा लग रहा था यहां पे कि मैं आई थी और उमीद नहीं थी कि मैं कभी इनके घर आऊंगी लेकिन चलो मैं यहां चली आई और स्टैंड जा रहा था उसके बाद हम अंदर को जाएंगे और आज इनके घर में तीलक वाला फंक्शन है तो यहां पे काफी अच्छे से डेक्रोएट हो चुका है तो मैं यहां पे साइड में बैटी थी और यह सब लोग बाहर थे स्पोश काफी जादा रोने लगा था गुस्ते गुस्ते पता नहीं क्यों इसको यहां पे आके इतना जादा रोना आ रहा था सब लोग फोटोज वेगर यहां पे क्लिक कर रहे थे और जो शादी में गाना वना होता है वो भी हो रहा था तो अभी मैं बैग्राउंड को ओन करूंगी लेकिन पता है म्यूजिक है इसी वजह से मैं और नहीं कर रहे हूं और यहां पे आप देख रहे हैं स्पोश कितना जादा रो रहा है वो बिल्कुल भी शानत नहीं हो रहा था जितने देर हम थे उतने देर रोता रहा तो हमें जल्दी यहां से निकलना भी पड़ था इसी वजह से कर रहा है और यहां बैठे बैठे में स्वीट सेगर खा रही थी स्पोश बिल्कुल भी निखा रहा तक कुछ भी उस नहीं निकाया नमकीन यांद तक मैंने दिया उसका फैइबरेट स्विश दिया वो भी नहीं खा रहा था क्योंकि पतानी क्यों यहां उसको अच्छा नहीं लग रहा था और एकदम लगसा लग रहा था उसको इस जिवज़ा से ही रूरा था और यहां पर चल रही थी तीला का रस्म भी होने वाला था और काफी जादा टाइम लगता तो फिर मैं सोची कि मैं यहां से निकलती हूँ कि बाबू बहुत जादा रो रहा था और मैं अकेले उसके सांथ बैठी हुई थी फिर मैं बाहर को आ गई थी मैं सोची कि इस दोसा और दोसा के साथ मैंने चार्ट पी लिया था चार्ट बहुत ही यमी लगा था और लेकिन इस पॉर्ष को कुछ भी नहीं खाना था मैं इदर उदर करकर कि नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं ले रही थी कि कुछ तो खा ले लेकिन कुछ नहीं गोल गपे मैं यहां पे खाई और हमने डिनर नहीं किया क्योंकि बताया बस में जाना था और यह बोले कि अगर खाना है तो खा लो भाई आभी बोलेगी मैं पैक करा के दे देता हूं लेकिन बस में हम कुछ भी नहीं खा पाते हैं मुझे वैसे ही मेरी तबित खराब हो जाती है वोंटिंग सा फील होता है तो हमने यहां से कुछ भी पैक भी नहीं कराया और बस स्नैक्स वेगर जो भी थे वह हमने खा लिया था उसके बाद काफी देता है कि हम फिर बैठे रहे थे पहले हम जहां बैठे थे वहां पे बहुत ज़्यादा ठंड लग रहे थी क्योंकि ठंड का तो सीजन है ही और बहुत थी ज़्यादा ठंड लग रहे थी फिर हम यहां पे आके बैठे जो उपर से थोड़ा कौवर था तो थोड़ी कम ठंड लग रही थी नहीं तो वहां पे ऐसा लग रहा था नहीं कि अभी अभी जुकाम हो जाएगा खांसी हो जाएगी कर दो रहां पेसा बार भार प्रश में रहां कि अभी जुकाम हो जाएगी और यहां से निकल जाएंगे, विकॉस पॉष्ण शान्त नहीं हो रहा था, दो तीन नट ऐसे शान्त हो रहा था, उसके बाद वो रोने लग रहा था, प्योंकि यह अनजान सी जगह थी और वो बिल्कुल भी यहां कंफ़र्ट फिल नहीं कर रहा था, फथा नहीं क्यों, वैस इस लाइन में नबर शादी, शादी, चार पांश आदिया थी, इससे निकलने के बाद फिर मेरे देवर ने कार खड़ी की ती, फिर हम वहां जाएंगे और फिर बस टेंड जाएंगे, क्योंकि मैं बोलीन से की चलो, बस टेंड ही बेट करेंगे, क्योंकि स्पोर्ट को रू लाने से क्या फाइदा है वो बुचारा बहुत ही ज्यादा रो रहा था हो बुचारा बिखका रeds में longer से किस लोड़ार बाली को अ ही ज्यादा कर ले फ़ह। और पहले यहां से डारेक्ट बसे नहीं चला करती थी या पर चंडीगर से यहां तक के लिए भी गुरकपूर के लिए भी बस नहीं चला करती थी लेकिन कोरोना में जब सब ट्रेने बंद हो गई तब बसे चलने स्टार्ट हो गई है और यहां से कोई भी बसे नहीं जा रही थी जो हमारी बस थी यह भी नहीं जा रही थे क्योंकि वहां से ना बॉर्डर सील था पूरा यूपी का सो हम लोग भी फंसे हुए था ऐसा लग रहा था हम पहुंच जाएं तब है लेकिन ये जो बस है ना ये फाइनली जाने वाला है हमारा जो बस था वो वापस ही नहीं आया उधर से वो उधर ही फसा हुआ बॉरर पर ही तो फिर उन लोगों ने थोड़ा सा जैसे होता है कि बात बात करके ये वाला बस क्योंकि यहां पर काफी जादा ट्रेवल करने वाले लोग थे और यहां पर ये फोटोस वेगर ले रहे थे बस का क्योंकि हम ये बस को बुक नहीं किये थे हमारा दूसरा बस हमने बुकिंग किया था इसी वज़े से इसका नाम, नंबर वेकर है, सब कुछ लेना जरूरी होता है, क्योंकि जो हमारी booking थी, कभी ऐसा होता है, कि ये बस पता नहीं, कहां लेके चले जाया, ऐसा कुछ होता है, तो सब कुछ सोड़ा से safety का ध्यान देना पड़ते हैं, आप इस परश खुश हो गया क कि फाइनली हम लोग अब जाने वाले हैं, और बहुत ज़्यादा ठंड लग रही थी, और ये बस में है, और ये राजशुबह का टाइम है, यहां पर आप देख सकते हो, मैं उठ चुकी हूई थी, क्योंकि ये जो sleeper बस से होती है, बीच-बीच में रुकती है, तो यहां जिसको वाश्टूम में करना होता है, वो या फिर चाय, कॉफी, कोई भी पी सकता है, तो यहां पर मैं अंदर ही बैठी हुई थी, मैं जब से बस में चड़ी, उस टाइम से मैं एक दम से सो गई, बेहोश की तरह, क्योंकि इतना ज़्यादा मैं थकी हुई थी न, शादी व पास दो ही ऐसी जगह होती है, जहां पर बस हमा रुकती है, वैसे बस मुझे ट्रेवल करने में काफ ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, वोम्टिंग सा होता है, लेकिन एंप्टी एंटी वोम्टिंग मैंने खा लिया था, और यहां पर आप देख रहे हैं कितनी ज़्यादा बस ही रिक हुई है, सबकि अपनी बस दस मिनट या पंद्रे मिनट के रोकते हैं, उसके बाद सारे बस यहां से निकल जाती है उसके बाद मैं यहां पर बस पर चड़ चुकी हूँ, यहां पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से रहता है, साइड साइड में, जिसको स्लिपर में लेना होता है, वो स्लिपर लेता है, नहीं तो चेयर वाला भी है कोई जिसको मर्जी वो चाहे, चेयर में भी बैठ सकता है, लेकिन मैं चेयर पर बैठ के नहीं जा सकती थी इतना लंबे ट्रेवल में, यहां पर बहुत ही अच्छे से केविन टाइप का बनाया होता है, यहां पर स्पर्ष बैठा हुए है, और यह चोकोपाई वेगरा, चि कोड़ा सा कुछ खा लो, उसके बाद फिर जो भी सोना होगा सोना तो यहां पर देखिए, इस वार्ष कितना ज्यादा खुश है, और इसको मिल गया था उसका फैवरेट चीज, तो इस लिए हुए इतना खुश है, चोकोपाई चोकोपाई उसका फैवरेट है, तो इस ब्ल एंड शैनिटाइज करूंगी,